ओम शांति। मेरा भारत स्वस्थ भारत के अंतर्गत जो लगातार प्रोग्राम चल रहा है, इस स्वस्थ परिचर्चा में आप सभी दर्शकों का मुझ वर्षा का स्वागत है। और हमारे साथ हैं हर बार की तरह डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, आपका भी स्वागत है।
नमस्कार, ओम शांति।
ओम शांति। हम यही चाहते हैं कि आप खुश रहें, स्वस्थ रहें और जो भी यहाँ से जानकारी मिलती है आप उसको देखें और समझें और उसको अपने जीवन में धारण भी करें। डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, जैसे हमने पिछली बार एनीमिया के कुछ कारणों की बातें भी की थी, लक्षण भी हमने उसके जाने थे। आज हम बात कर रहे हैं कि जैसे जो माता पिता होते हैं, पेरेंट्स होते हैं, उनको एनीमिया होता है, माना कि ये एनीमिया जेनेटिक होता है क्या?
हाँ,
जी।
अभी तक हमने आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया की बात की थी, जो कि न्यूट्रिशनल होता है, और उसमें पर्नीशियस एनीमिया, मेगलोब्लास्टिक एनीमिया, ये सारे न्यूट्रिशनल कहलाते हैं।
जी। जी जी। जी जी। जी।
लेकिन जेनेटिक एनीमिया, इसके बारे में भी जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
हम्म हम्म।
जैसे आपने माता पिता की बात की,
हम्म।
तो एक तो थैलेसीमिया होता है, दूसरा सिकल सेल एनीमिया होता है।
जी।
और ये जो दोनों एनीमिक होते हैं, एनीमिया होते हैं, ये जेनेटिक ही होते हैं।
जी जी।
जेनेटिक का अर्थ होता है जो पेरेंट्स से आता है, मतलब ये न्यूट्रिशन से इसका कोई संबंध नहीं है, कोई इन्फेक्शन से कोई संबंध नहीं है कि बाहर से कोई आता है, या कोई ऐसे क्रॉनिक इन्फेक्शन हो गया तो उसके कारण हो गया।
जी। जी जी। जी जी।
और ये होता है जन्मजात, इसको जन्मजात कहा जाता है।
माता पिता को है तो बच्चे को हो गया। जी।
अगर जन्म से ये एनीमिया नहीं है तो बाद में ये एनीमिया डेवलप नहीं होता है, लेकिन ये डायग्नोस ही नहीं होता है क्योंकि लोग करवाते ही नहीं हैं।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो थैलेसीमिया और सिकल सेल एनीमिया, थैलेसीमिया में जैसे कि आरबीसीज जो कि 120 दिन उनकी आयु होती है नॉर्मल आरबीसीज की, तो वो इसमें कम हो जाते हैं, डिस्ट्रॉय होने लगते हैं, उनकी 20 या 30 दिन हो जाती है।
हम्म हम्म। हाँ जी। जी।
इसी प्रकार सिकल सेल एनीमिया जो होता है, सिकल सेल एनीमिया भी उसकी भी जो एज होती है आरबीसीज की कम तो हो ही जाती है, साथ ही साथ ये आरबीसीज जो सिकल शेप, सिकल शेप जो होते हैं ना, सिकल शेप हो जाते हैं, मतलब डिस्टॉर्टेड हो जाते हैं।
सिकल से माना? हाँ। जी।
और डिस्टॉर्टेड होने के कारण ये बहुत जगह जो नॉर्मल जो फ्लो होना चाहिए वो नहीं हो पाता है, कहीं कहीं वो उसको ब्लॉक कर देते हैं और ब्लॉक करने के कारण बहुत पीड़ा होती है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हाँ जी।
कहीं मान लो जॉइंट ये हो गया, कहीं पर ब्लॉक हो गया तो ये जॉइंट दर्द देने लगता है, क्योंकि वेसल जो सप्लाई होती है वो वहाँ पर ब्लॉकेज हो जाता है।
जी।
तो ये मेनली जेनेटिक होते हैं।
जी जी।
अब जहाँ तक माता पिता का आपने सवाल कहा, तो इसके बारे में थोड़ा डिटेल हमको सिंपल शब्दों में समझना ज़रूरी है कि दोनों जो बीमारियाँ होती हैं वो एक माइनर होता है और एक मेजर होता है।
जी। जी जी।
माइनर का अर्थ होता है कि जिसमें से जिसको कैरियर भी कहा जाता है, मतलब कि कैरियर है वो, उसको उस बीमारी के कोई लक्षण भी नहीं होते हैं, उसको यहाँ तक पता भी नहीं रहता है कि मेरे अंदर थैलेसीमिया जैसी कोई प्रॉब्लम है या सिकल सेल एनीमिया जैसी कोई प्रॉब्लम है।
माइनर। हम्म। हम्म।
वो कभी-कभी अचानक ही डायग्नोस होता है थैलेसीमिया और सिकल सेल एनीमिया, इसलिए इसको चेक करना बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
मुझे अभी याद आ रहा है कि हमारे यहाँ दो डॉक्टर्स थे,
हाँ जी।
तो हमारे इंडिया में तो कोई कराता ही नहीं है thalassemia, sickle cell, highly educated लोग भी नहीं कराते हैं।
हम्म हम्म। हम्म।
तो वो दोनों ऐसे घूमने गए थे, शादी के बाद बाहर गए हुए थे, पहाड़ी एरिया में गए हुए थे घूमने के लिए। तो जब पहाड़ी एरिया में गए तो वहाँ पर अचानक उनको दर्द होने लगा, दोनों को एक साथ, दोनों को दर्द होने लगा, थोड़ी धड़कन बढ़ने लगी।
हम्म।
तो हाँ, दोनों को एक साथ।
एक साथ। हम्म।
तो जबकि वो तो भाई बहन भी नहीं थे, वो तो अलग-अलग घर के थे, उनकी शादी हुई थी। फिर जब वो बाद में आए तो अब चूंकि डॉक्टर थे तो सारे टेस्ट तो कराने ही थे ना उनको, तो जब उन्होंने टेस्ट कराया तो सिकलिंग टेस्ट, टेस्ट भी कराया और सिकलिंग सेल में दोनों सिकल सेल कैरियर थे।
हम्म। हम्म हम्म। अच्छा।
ऐसा कम ही होता है।
हम्म हम्म।
तो जाने अनजाने भी कभी ऐसे अगर सिकल सेल या थैलेसीमिया जो होते हैं माइनर, इनकी शादी हो जाती है तो प्रॉब्लम होता है।
हाँ जी। जी जी।
इसीलिए हर को थैलेसीमिया और सिकल सेल एनीमिया इसका टेस्ट जरूर कराना चाहिए।
जी।
जब हमारे पास पेशेंट आती है तो हम उसको आयरन तो देते हैं, और आयरन के बाद अगर उसका हीमोग्लोबिन नहीं बढ़ता है तो फिर हम उसको इलेक्ट्रोफोरेसिस टेस्ट, जैसे आपने पिछले उस बार पूछा था कि आप क्या-क्या टेस्ट कराते हैं, तो ये तो हम नॉर्मल आयरन डेफिशिएंसी के लिए कराते हैं, लेकिन अगर 10 ग्राम से कम है और बार-बार हम उसको आयरन दे रहे हैं और वो नहीं बढ़ रहा है तो फिर हम उसको इलेक्ट्रोफोरेसिस कराते हैं।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। जी। जी। हम्म हम्म।
तो इलेक्ट्रोफोरेसिस से पता चलता है कि ये जो है दोनों को या तो थैलेसीमिया है या तो सिकल सेल एनीमिया है।
जी। जी।
तो पेरेंट्स को ये वास्तव में दोनों को अगर कैरियर है, मतलब माइनर है, तो फिर शादी नहीं होनी चाहिए।
नहीं होनी चाहिए। जैसे आपने बताया कि माता पिता को अगर एनीमिया है तो जो उनका आने वाला बेबी है, हम्म, तो शादी तो हो गई पहले, मालूम ही नहीं हुआ, जैसे आपने अभी बताया, हाँ, पता ही नहीं चला।
हाँ। हम्म। हाँ, शादी तो हो गई, मालूम ही नहीं था। अपने इंडिया में तो पता ही नहीं चलता है तो कहाँ से होगा।
तो फिर जो उनका आने वाला जो बेबी है उसको एनीमिया ना हो, तो इसके लिए कोई इलाज है क्या?
हाँ। हाँ।
उसको ठीक किया जा सकता है क्या?
हाँ, हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, हाँ, है ना।
हम्म।
ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और हमारे दर्शकों को भी पता ही होना चाहिए कि इसमें क्या करना चाहिए।
हम्म।
अगर आपको हस्बैंड और वाइफ दोनों को थैलेसीमिया है या सिकल सेल है, तो चांसेस होते हैं कि जो आने वाला जो बच्चा है उसको थैलेसीमिया मेजर हो।
जी। जी। जी, जी। हम्म, हम्म। जी।
तो थैलेसीमिया मेजर को हम कंटिन्यू नहीं करने देते हैं, क्योंकि थैलेसीमिया का जो इलाज होता है, करियर में तो खैर कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, लेकिन मेजर जो होता है उसकी लाइफ बहुत ही मिजरेबल होती है।
हम्म। हम्म, हम्म।
उसको बार बार ब्लड बदलना पड़ता है और उसकी लाइफ ज़्यादा रहती नहीं है।
हम्म।
तो इसको लगभग बारह हफ्ते या कहते हैं ग्यारह से तेरह हफ्ते के बीच एक टेस्ट कराया जाता है, जिसको कोरियन बायोप्सी कहते हैं।
जी।
मतलब प्रेगनेंसी के समय ही जब वो महिला गर्भवती है तो ग्यारह से तेरह हफ्ते के बीच एक टेस्ट कराया जाता है जिसको कोरियन बायोप्सी कहते हैं।
जी, जी। जी, जी।
तो कोरियन बायोप्सी में पता चल जाता है कि आने वाला जो ऑफस्प्रिंग है, उसको ऑफस्प्रिंग मतलब कि जो गर्भस्थ शिशु है, उसको या तो अगर थैलेसीमिया माइनर है मतलब कैरियर है तो उसको कंटिन्यू करने देते हैं, और अगर वो मेजर है तो फिर उसको तो फिर उसको कंटिन्यू नहीं करने देते, फिर उसको बोलते हैं कि आप इस बच्चे को मत रखो।
जी, जी। हम्म। जी। मेजर है तो नहीं करने दे। ऑपरेशन करो। अच्छा। डॉक्टर पुष्पा जी, जैसे कि एनीमिया हो जाता है या किसी को है तो किस प्रकार के टेस्ट करवाने चाहिए जैसे पता लगे कि एनीमिया है, कैसे टेस्ट होते हैं?
ये हमने पहले भी ये बात की थी कि विभिन्न प्रकार के एनीमिया में अलग-अलग टेस्ट होते हैं।
हम्म।
तो जैसे आयरन डेफिशिएंसी में हम सीबीसी करवाते ही हैं और इसमें इलेक्ट्रोफोरेसिस करवाते हैं, और कारण मान लीजिए दूसरे कारण ऐसे लगते हैं, कोई इन्फेक्शन है तो इन्फेक्शन का भी पता लगाने के लिए फिर हम यूरिन टेस्ट भी कराते हैं कि कहीं ऐसा तो नहीं कि क्रॉनिक यूरिनरी इन्फेक्शन है, क्योंकि क्रॉनिक यूरिनरी इन्फेक्शन जो होता है उसमें भी एनीमिया होता है।
हम्म, हम्म। जी। जी। हम्म।
बार बार हम आयरन देते हैं तो भी वो आयरन बढ़ता नहीं है, तो इसलिए यूटीआई भी हम इन, उसको एक्सक्लूड करते हैं, मतलब यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन।
जी, जी।
तो किसी भी भाग का इन्फेक्शन के लिए भी हम ये ये सारे भी टेस्ट करवाते हैं।
हम्म। जैसे मान लीजिए कि अगर किसी को एनीमिया है तो क्या भविष्य में दूसरी कोई बीमारी आने के चांस होते हैं उसमें?
हम्म। हाँ हाँ, अगर किसी भी व्यक्ति को एनीमिया है, चाहे वो महिला ही है चाहे पुरुष है, तो इन्फेक्शन, कोई भी इन्फेक्शन के चांसेस बढ़ जाते हैं।
हम्म। जी। जी।
कोई भी इन्फेक्शन हो जाता है क्योंकि इम्यूनिटी पावर कम हो जाती है।
हम्म, हम्म।
जब इम्यूनिटी पावर कम हो जाती है तो ऑलरेडी जो होता है इन्फेक्शन हो सकता है। और दूसरी बात, जो महिलाएं होती हैं वो प्रेग्नेंट होती हैं। जब प्रेग्नेंट होती हैं तो अगर एनीमिया है तो खुद को भी नुकसान होता है। खुद को ये नुकसान होता है कि अबॉर्शन के चांसेस ज़्यादा हो सकते हैं, या फिर जब और सेकेंड ट्राइमेस्टर, थर्ड ट्राइमेस्टर में श्वास बहुत ज़्यादा फूलती है, वो चल भी नहीं पाते हैं और उनका जो गर्भस्थ शिशु है वो भी एनीमिक हो जाता है, उसको भी बहुत ज़्यादा नुकसान होता है।
जी।
और डिलीवरी के बाद, उसके बाद भी नुकसान होता है कि ब्लीडिंग, जिसको हम पोस्टपार्टम हेमरेज कहते हैं, वो ब्लीडिंग की संभावना भी काफ़ी बढ़ जाती है।
जी। हम्म हम्म।
तो ड्यूरिंग प्रेगनेंसी भी ये हो जाता है और बाद में भी जिनको भी एनीमिया होता है तो उनको ब्लीडिंग प्रॉब्लम, मतलब जनरल भी अगर प्रेगनेंसी नहीं भी है तो भी ब्लीडिंग प्रॉब्लम ज़्यादा बढ़ जाती है, जिसको कि हम मेनोरेजिया कहते हैं।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
और फिर ये भी हो सकता है कि उसको मेंसेस ना आए या कम आए, तो ये आयरन की कमी के कारण या एनीमिया के कारण भी ये हो सकता है।
मेंसेस ही ना आए। जी। हो सकता है।
फिर मेनोपॉज स्टेज में अगर न्यूट्रिशनल स्टेटस अच्छा नहीं है तो उसको वीकनेस भी ज़्यादा लगती है, फटीगनेस ज़्यादा लगती है और मेनोपॉज की जो तकलीफ़ें होती हैं वो ज़्यादा बढ़ जाती हैं।
जी। हम्म हम्म। बढ़ जाती है। जी। डॉक्टर पुष्पा जी, आपने जैसे बताया कि इस कारण से एनीमिया के द्वारा भविष्य में कुछ कुछ बीमारियां आ सकती हैं, तो और भी जैसे हम जानकारी चाहें कि इसको ठीक करने के लिए क्या उपाय है, क्या जागरूकता है जो हम अपने दर्शकों तक पहुंचा सकें इसको।
जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म। तो जो भी कारण होता है उसका ही निवारण किया जाता है।
जी। हम्म हम्म।
तो एनीमिया के जैसे डिफरेंट कारण हैं तो निवारण भी उसके अनुसार होता है।
हम्म। जी जी।
तो पहला जो हम ट्रीटमेंट लेते हैं वो आयरन का ही लेते हैं।
जी।
तो आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया हमें कैसे ठीक करना चाहिए?
हम्म हम्म।
तो आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया जो होता है उसका ट्रीटमेंट डिपेंड करता है कि आपका किस लेवल का है, माइल्ड है, मॉडरेट है कि सीवियर है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
माइल्ड एनीमिया अगर होता है तो वो उसको सिर्फ टैबलेट ही दे देते हैं, टैबलेट से ही हो जाता है।
जी। टैबलेट देते तो क्या ठीक हो जाता है इससे?
हाँ बिल्कुल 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 ठीक हो जाता है।
जी। जी।
आयरन टैबलेट देंगे तो ये ठीक हो जाता है।
उसकी टैबलेट फिक्स होती है कि?
फिक्स एक ही तरह की नहीं होती है, बहुत वैरायटी आती है उसकी टैबलेट, है ना।
अच्छा, डॉक्टर की सलाह से लेना होता है।
हाँ, डॉक्टर की सलाह से लेना। तो वैसे तो आजकल गवर्नमेंट सप्लाई भी होता है और यहाँ तक कि गवर्नमेंट इतना ध्यान रख रही है कि स्कूल में भी, स्कूलों में भी हर वीक एडोलसेंट गर्ल्स को आयरन दिया जाता है और डीवॉर्मिंग की जाती है।
जी। जी। जी जी।
जैसे एक कॉज हमने सुना था ना कि हुकवर्म के कारण होता है, तो उनको डीवॉर्मिंग भी की जाती है।
हम्म हम्म।
और फिर जो प्रेग्नेंट लेडीज़ हैं उनको भी आयरन टैबलेट हंड्रेड दी ही जाती है।
जी जी।
एनीमिया नहीं भी है तो भी प्रिवेंट करने के लिए आयरन दिया जाता है।
जी जी। जी, गवर्नमेंट पूरा ध्यान रखती है, ज़रूरत है अपने ऊपर ध्यान रखने की।
गवर्नमेंट बहुत ध्यान रखती अपने ऊपर ध्यान रखने की, तो उस पर उस समय भी देते ही हैं, ड्यूरिंग लैक्टेशन भी दिया जाता है।
हम्म हम्म हम्म।
तो ये तो माइल्ड एनीमिया की बात हुई।
जी।
जो मॉडरेट एनीमिया जो होता है वो मान लीजिए एट ग्राम है, हाँ, तो फिर उस समय उनको आयरन इंजेक्शन दिए जाते हैं।
हम्म हम्म। हम्म। जी।
आजकल बहुत अच्छे अच्छे इंजेक्शन आए हैं, वो भी गवर्नमेंट सप्लाई है। आयरन सुक्रोज है, वो भी गवर्नमेंट सप्लाई होता है और उसको इंजेक्शन के थ्रू दिया जाता है और हफ्ते में 600 मिलीग्राम मैक्सिमम दिया जाता है, तो उसको इंजेक्शन देते हैं तो उससे भी बहुत अच्छा हो जाता है।
हम्म हम्म। जी। हाँ जी। हम्म।
लेकिन जब अगर सीवियर एनीमिया होता है, सीवियर एनीमिया भले वो क्रॉनिक एनीमिया हो या मान लो ब्लीडिंग के कारण है, तो फिर उसमें ब्लड देना पड़ता है।
हम्म। अच्छा।
जैसे मान लीजिए किसी को ब्लीडिंग हो रही है और उसके कारण एक्यूट एनीमिया, जिसको हम एक्यूट एनीमिया कहते हैं, तो उसको ब्लड ब्लड ही दे सकते हैं, क्योंकि अगर हम आयरन टैबलेट और इंजेक्शन देते हैं तो उसमें तो कुछ टाइम लगेगा ना आयरन हीमोग्लोबिन बढ़ने में, तो फिर उसको ब्लड दिया जाता है।
जी। जी। ब्लड देने से क्या वो ठीक हो सकता है? बिल्कुल।
हाँ, ब्लड के, क्योंकि आर आरबीसी कंटेंट ही तो हम दे रहे हैं ना, जिसमें हीमोग्लोबिन होता है, तो हम ब्लड के थ्रू उसको देते हैं, तो हम उसको ब्लड देते हैं, तो फिर सीवियर एनीमिया में दिया जाता है।
हम्म हम्म हम्म। जी। जी।
लेकिन जहाँ तक हो एक्यूट एनीमिया छोड़कर आजकल हम यह कोशिश करते हैं कि ब्लड दूसरे का ना दिया जाए।
जी। जी, क्यों?
हाँ, इसका कारण आप बहुत ही अच्छा आप पूछ रहे हो कि ऐसा क्यों है?
हाँ, हाँ, किस लिए नहीं देना चाहिए? हाँ, क्योंकि आजकल तो आसानी से उपलब्ध है और लोग ब्लड हाँ।
हाँ, क्यों नहीं देना चाहिए? सचमुच ये हाँ, कोई भी रिश्तेदार भी दे सकते हैं। आजकल रिश्तेदारों का तो देते ही नहीं है।
जी जी।
पहले दस पंद्रह साल पहले तो रिश्तेदारों का देते थे, आजकल तो रिश्तेदारों का बिल्कुल ही नहीं देते हैं।
जी जी। हम्म हम्म हम्म,
जो ब्लड बैंक में अवेलेबल होता है उस ब्लड को देते हैं, क्योंकि कभी-कभी एनाफाइलेक्टिक रिएक्शन हो जाता है अगर रिश्तेदारों का किसी को दो तो नहीं दिया जाता है।
जी। हम्म हम्म। हम्म।
वो ब्लड बैंक में जो रहता है ना, तो ब्लड भले डोनर का ले लेते हैं, लेकिन ब्लड बैंक से जो ब्लड लेते हैं उसको देते हैं। एक सबसे बड़ा कारण ये है, वैसे तो अब एक्यूट एनीमिया में ब्लीडिंग है तो देना ही पड़ेगा, आप उसको क्या करोगे, फिर भी आजकल ब्लड नहीं देते हैं, उसके अलग-अलग जो कंटेंट होते हैं ना, आरबीसी, प्लाज्मा, ये सब दिया जाता है।
हम्म हम्म,
तो मुख्य इसलिए क्योंकि टेस्ट कराए जाते हैं जब ब्लड किसी का दिया जाता है, तो मान लीजिए जो डोनर है या देने वाला जो ब्लड दे रहा है उसको डोनर कहते हैं, है ना, और रिसिपिएंट मतलब मैं रिसिपिएंट हूँ और देने वाला डोनर है, तो डोनर का टेस्ट किया जाता है, डोनर का एचआईवी टेस्ट भी किया जाता है, ऑस्ट्रेलिया एंटीजन टेस्ट भी किया जाता है, ये सारे टेस्ट किए जाते हैं और उस समय निगेटिव आ रहा है, तो एक पीरियड कहलाता है जिसको विंडो पीरियड कहा जाता है।
हाँ जी। हम्म हम्म, जी। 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 जी जी। जी। अच्छा।
तो विंडो पीरियड के समय भले उसके अंदर वो प्रॉब्लम है, एचआईवी वाला जो प्रॉब्लम है, लेकिन उस समय वो टेस्ट में नहीं आता है, और
अच्छा, किस कारण से उस समय नहीं आता?
वो ऐसा समय ही होता है कि उस समय वो आता ही नहीं है, उसको विंडो पीरियड कहते ही इसीलिए हैं, है ना।
हम्म। हम्म हम्म हम्म, जी।
तो जब उस समय नहीं आता है और वो ब्लड मान लीजिए मुझे लग गया, फिर मैं भी एचआईवी पॉजिटिव हो जाऊंगी, है ना, तो बहुत खतरनाक बात हो जाएगी।
हम्म हम्म, जी जी।
तो इसीलिए ब्लड जहाँ तक हो अवॉइड ही करते हैं, वो ज़्यादा अच्छा रहता है।
जी।
तो ये तो हम आयरन डेफिशिएंसी की बात कर रहे थे।
हम्म।
आप जो दूसरी तरह की आपने एनीमिया की बात की, जैसे कि जिसको आप जेनेटिक एनीमिया कह रहे हैं, कि जैसे थैलेसीमिया है, सिकल सेल एनीमिया है, तो इनमें हम आयरन नहीं देते हैं।
हम्म हम्म, जी। जी जी। अच्छा।
मुझे एक डॉक्टर की बात याद आ रही है कि वो हमारे काफ़ी क्लोज हैं वो लोग,
हम्म, हम्म।
और ख़ुद भी वो डॉक्टर, वो स्किन स्पेशलिस्ट है, और उसका हीमोग्लोबिन करीब दस ग्राम रहता था।
जी जी।
तो अब वो डॉक्टर थी और उसको आयरन भी हमेशा मिलता ही है, क्योंकि सैंपल रहता है तो वो हमेशा खाती थी।
हम्म। आसानी से, जी।
उसको यहाँ लेकिन पैरों में दर्द होता था, तो उसको समझ नहीं आता था दर्द क्यों है। उसने बहुत इलाज कराया, सभी कराया और आयरन लेती थी। आयरन लेने के बाद भी उसका हीमोग्लोबिन ऐसे बढ़ता नहीं था।
हम्म।
फिर बहुत टेस्ट कराए, कुछ समझ में नहीं आया। लेकिन हमारे यहाँ जैसे हमने कहा कि थैलेसीमिया, सिकल सेल एनीमिया तो कोई कराता ही नहीं है टेस्ट।
हम्म।
फिर उसको किसी ने एडवाइस किया कि एक बार इलेक्ट्रोफोरेसिस करा के तो देखो।
हम्म, हम्म।
इलेक्ट्रोफोरेसिस इसी के लिए टेस्ट किया जाता है, थैलेसीमिया सिकल सेल।
जी।
तो उसने कराया तो उसको थैलेसीमिया माइनर निकला।
जी।
तो आयरन वो लेती थी तो उसको कोई फ़ायदा तो होता ही नहीं था।
ओ, हम्म। हम्म, हम्म।
तो थैलेसीमिया में अगर आयरन आ, कम नहीं है, क्योंकि थैलेसीमिया में हो सकता है कम, लेकिन अधिकतर ज़्यादा हो जाता है, तो वो उससे नुकसान होता है, फ़ायदा नहीं होता है।
जी जी।
तो थैलेसीमिया में और सिकल सेल एनीमिया में हम आयरन नहीं देते हैं, उसको हम सिर्फ फॉलिक एसिड देते हैं।
अच्छा। जी जी।
तो फॉलिक एसिड देते हैं और बाकी विटामिन्स वगैरह बाकी जो लेते हैं वो तो खैर लें, लेकिन आयरन उसमें नहीं देते हैं।
जी। नहीं देते। जी।
तो ये इसमें है। और मान लीजिए अगर इन्फेक्शन के कारण एनीमिया है तो हम उसको इन्फेक्शन को दूर करते हैं।
हम्म। हम्म, हम्म।
अगर यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन है तो उसको एंटीबायोटिक देते हैं, उस तरह से ठीक करते हैं। तो जो भी कॉज होता है, मान लीजिए मलेरिया के कारण है तो फिर हम उसको एंटी मलेरियल देते हैं, क्योंकि जब तक उसका मलेरिया ठीक नहीं होगा उसका कैसे ठीक होगा।
जी।
हाँ, और अगर वर्म इन्फेस्टेशन के कारण है, अगर हम उसका डीवर्मिंग नहीं करेंगे तो भी ठीक नहीं होगा।
कैसे ठीक होगा?
तो कारणों को हम देखते हैं और उसका जो ट्रीटमेंट करते हैं।
उस अनुसार ट्रीटमेंट करते हैं।
जी।
डाइट कैसी होनी चाहिए हमारी इसमें?
हाँ, बिल्कुल। ये तो हमने टैबलेट वगैरह दे दी, लेकिन टैबलेट के साथ कुछ दिन उसने खाया और फिर उसके बाद डाइट पर ध्यान नहीं दिया तो फिर वैसा का वैसा हो जाएगा।
जी जी। जी जी।
जैसे कई लोगों का हम देखते हैं कि वो टैबलेट लिया, अभी सात ग्राम में हमारे पास आई थी, इंजेक्शन उसको दिया, टैबलेट दिया, कुछ दिन तक तो बहुत अच्छी, लेकिन उसके बाद फिर वैसे के वैसे ही हो गई।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। हाँ, आजकल तो डाइट पर भी ध्यान नहीं देते हैं और
होता ना? हाँ, डाइट पर ध्यान नहीं देते हैं। तो जब तक हम डाइट पर ध्यान नहीं देंगे, रूटीन अपने न्यूट्रिशन पर ध्यान नहीं देंगे, वो टैबलेट कितने दिन तक काम करेगा?
जी।
इसलिए रूटीन डाइट पर ध्यान देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
हम्म हम्म हम्म।
तो इसमें क्या लेना चाहिए वो भी इम्पॉर्टेंट है कि हमको पता रहना चाहिए कि आयरन रिच
जी।
क्या वेजिटेबल्स क्या होते हैं, फ्रूट्स क्या होते हैं।
जी।
तो आयरन जो होता है, जो ग्रीन वेजिटेबल्स होते हैं, हरे जो पालक होते हैं, ये भाजी वगैरह, इसमें काफ़ी मात्रा में होता है।
हम्म हम्म। जी। हम्म
जितने भी ग्रीन कलर के जो होते हैं ना उसमें होता है। चुकंदर में भी काफ़ी होता है, अनार में भी काफ़ी होता है। चुकंदर तो कैल्शियम भी काफ़ी होता है इसमें, अनार वगैरह और जितने भी फ्रूट्स वगैरह होते हैं इसमें तो आयरन होता है।
जी, जी।
ड्राई फ्रूट्स जो होते हैं इनमें भी आयरन होता है, सब में आयरन होता है।
आयरन होता है। जी, ड्राई फ्रूट्स लेने हैं और हरी सब्जियां भी लेनी हैं, प्रोटीन, दाल।
हाँ हाँ हाँ, ये भी बहुत अच्छी बात है कि सिर्फ आयरन लेने से थोड़ी चलेगा।
जी। जी, जी।
हाँ, क्योंकि हीमोग्लोबिन जो बढ़ता है वो सिर्फ आयरन से थोड़ी बढ़ता है, उसके साथ विटामिन सी भी चाहिए, विटामिन सी भी चाहिए, प्रोटीन भी चाहिए।
जी, जी। तो जी, जी। जी।
तो आपको हाई प्रोटीन कंटेंट भी लेना पड़ेगा, आपको दाल भी लेना पड़ेगा, सोयाबीन भी लेना पड़ेगा और विटामिन सी लेना भी बहुत ज़रूरी है।
जी, जी। जी, जी।
तो हमेशा अगर भोजन के बाद आपने भोजन लिया है, हरी सब्जियां ली हैं, सब सलाद वगैरह आप ले रहे हो, और उसके बाद अगर नींबू या आंवला खाया जाए तो उससे बहुत बड़ा फ़ायदा होता है, क्योंकि नींबू में विटामिन सी होता है, तो विटामिन सी आयरन एब्जॉर्प्शन को प्रमोट करता है।
जी। जी। जी, जी। जी।
तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि नींबू या विटामिन सी लिया जाए। और एक बात का और ध्यान रखना चाहिए, आयरन और जो कैल्शियम होता है वो एक साथ एब्जॉर्ब नहीं होता है।
जी, जी। हम्म। हम्म, हम्म।
कैल्शियम जो होता है वो आयरन के एब्जॉर्प्शन को प्रिवेंट करता है, इसलिए कभी भी कैल्शियम और आयरन एक साथ नहीं ले, एक साथ नहीं लेना चाहिए, अलग अलग लेना चाहिए, तो वो ज़्यादा अच्छा होता है।
एक साथ नहीं लेना है। जी। डाइट पर विशेष ध्यान रखना है। आ, और इसमें एक्सरसाइज का क्या रोल हो सकता है? जैसे आपने डाइट के बारे में बताया, इसके अलावा एक्सरसाइज भी आजकल बहुत ज़रूरी है, तो इसमें एक्सरसाइज का रोल है क्या?
हम्म। एक्सरसाइज का ऐसे डायरेक्ट रोल तो नहीं है।
हम्म।
हम्म, अगर आप प्राणायाम करते हैं, योगा करते हैं तो थोड़े ऑक्सीजन सप्लाई तो बढ़ती है, वो तो अच्छी बात है।
हम्म। जी।
अ, लेकिन इसमें मेनली न्यूट्रिशन का ही ज़्यादा रोल होता है, और जो कारण होते हैं उनको अगर हम अलग करते हैं तो ये ठीक होता है एनीमिया।
जी। आ, डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, जैसे हर बार आपने मेडिटेशन के बारे में बताया और इस बार हम चाहते हैं कि हमारे दर्शकों को ये बताएं कि कैसे करें मेडिटेशन।
कैसे करें? अब हम जो प्रैक्टिस करते हैं और उस मेडिटेशन के बारे में हम थोड़ा जानेंगे।
जी। कुछ थोड़ी सी विधि बता दें। जी।
और मुझे मेडिटेशन तो बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि मुझे अपने स्वास्थ्य में भी इससे लगता है कि बहुत फ़ायदा होता है।
हम्म।
हम्म, और इसको करने के लिए मेन जो मेडिटेशन की यहाँ जो डेफिनेशन जो हमने सीखी है, हम्म, वो है कि communion of inner self with the supreme, अर्थात अपने आप को जानना कि मैं हूँ कौन।
जी। हम्म, हम्म। हम्म। जी।
तो जब मैं अपने आप को जानती हूँ तो मेरे अंदर अपने आप ही खुशी हो जाती है, क्योंकि खुशी मेरी इनर क्वालिटी है, इनेट क्वालिटी है।
जी, जी। जी।
मैं खुशी बाहर से ढूंढती हूँ, लेकिन मेरे अंदर है, और वो अंदर मैं हूँ कौन, जैसे ही एक सेकंड मुझे अनुभव होता है कि मैं आत्मा हूँ, इस शरीर से अलग हूँ, तो मेरे अंदर के जो डिवाइन एनर्जी है वो बाहर आ जाती है कि मैं शांत स्वरूप हूँ, प्रेम स्वरूप हूँ, आनंद स्वरूप हूँ, शक्ति स्वरूप हूँ।
मेरी अपने अंदर है। जी। जी। जी, जी। जी।
जैसे ही तो मेरे हर सेल में वो डिवाइन एनर्जी फैल जाती है, जिसको आध्यात्मिक ऊर्जा कहते हैं। तो कुछ समय हम उसको अनुभव करते हैं कि मैं आत्मा हूँ, और जैसे ही मुझे यह अनुभव होता है कि मैं इस शरीर से अलग चैतन्य आत्मा हूँ और आत्मा दोनों भ्रुकुटी के बीच में निवास करती है, इस शरीर से मैं अलग हूँ। और फिर मैं अपना ध्यान उस सुप्रीम पावर की ओर ले जाती हूँ जो मेरा फादर है, और he is also point of light. वो सभी ईश्वर को ऊपर की ओर कहते हैं, तो मेरा पिता परमात्मा सुप्रीम वो भी शांति का सागर है। और मैं अनुभव करती हूँ कि उस शांति के सागर से शांति की किरणें मुझ पर आ रही हैं और मेरे चारों ओर शांति ही शांति है। मेरा तन और मन स्वस्थ हो रहा है।
बहुत अच्छा अनुभव आपने करा है कुछ ही सेकंडों में, और मैं समझती हूँ अगर इसको लगातार करेंगे तो जीवन तो बिल्कुल बदल ही जाएगा। आपने बहुत ही अच्छा बताया कि एनीमिया की समस्याएं जो आती हैं उसको कैसे हैंडल करना चाहिए, डॉक्टर को भी दिखाना चाहिए।
जी।
बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर पुष्पा पांडे जी आपका इस स्वास्थ्य परिचर्चा प्रोग्राम में आने के लिए। नमस्कार।
नमस्कार। ओम शांति।
मैं समझती हूँ कि आज आपको बहुत कुछ सीखने को भी मिला और अनुभव करने को भी मिला कि एनीमिया के जो पेशेंट हैं और उसके अलावा जो भी बीमारियां हैं उसका मुख्य कारण स्ट्रेस ही होता है और उसको ज़्यादातर कम किया जा सकता है, समाप्त किया जा सकता है मेडिटेशन के माध्यम से। तो अपने जीवन में मेडिटेशन भी बहुत ज़रूरी है, जो अभी आपने अनुभव किया, और आध्यात्मिकता भी ज़रूरी है। आपको डाइट भी अच्छी लेनी है, एक्सरसाइज भी करनी है और अपना ध्यान भी देना है। हम फिर मिलेंगे अगले एपिसोड में एक नए विषय के साथ। ओम शांति।
ओम शांति।